Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे hema ke vrat katha upay channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको garbh me ladka hone पर आप आलू से किस प्रकार से जान सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का होगा या एक लड़की होगी। दोस्तों, ये लक्षण आप काफ़ी हद तक इसको सही मान सकते हैं, क्योंकि ये आप 99% चांस होते हैं अगर इस तरीके से आप आलू से घर में ही इस तरीके से आसान तरीके से करके इस तरीके से देखें तो लड़का होने का लक्षण आप समझ जाएंगे, क्योंकि ये घरेलू नुस्खा है और अक्सर बूढ़ी बुजुर्ग महिलाएं तरह तरह के तरीक़ों से करवा के देखती हैं। जब भी गांव में कोई बूढ़ी बुजुर्ग महिला होती है या फिर कोई गर्भवती महिला होती है तो वो जरे जनी जनी चीज़ों को देखती हैं, तरह तरह की चीज़ों को देखती हैं और उनसे घरेलू नुस्खों से वो करवाती हैं और उनका अनुभव काफ़ी हद तक सही भी साबित होता है। तो दोस्तों, इससे आपको किस तरीके से देखना है, वीडियो को पूरा ही वॉच करें तभी आपकी समझ में आएगा। दोस्तों, मॉर्निंग का जो फर्स्ट यूरिन होता है आपको वो ले लेना है। आप किसी भी प्लास्टिक की कटोरी, गिलास या किसी भी दोना, कुछ भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसमें ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें वो गीला नहीं होना चाहिए, सूखा ही होना चाहिए, नहीं तो उसके रिजल्ट आपको अच्छे नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, मॉर्निंग का यूरिन लेकर के आपको कम से कम आधा कटोरी है तो कटोरी, गिलास है तो आधा लेना है आपको। और आपको क्या करना है, आलू ले लेना है। आलू आपको छील लेना है और छील करके आधा उसमें डाल देना है काट के। अब आपको ये देखना है दोस्तों, देखो जब बिना पानी के आलू को रखते हैं तो वो काला पड़ जाता है, अब पानी में आलू आप डालते हैं तो वो काला नहीं पड़ता है। तो आपको ये देखना है कि अगर आपने उसमें यूरिन में आलू डाला है और आप डालते ही उसके ऊपर बबूले से आ गए, झाग से उठने लगे हैं और आलू काला पड़ता जा रहा है, यानी कि सुकड़ा सा होता जा रहा है और आलू काला पड़ता जा रहा है, तो दोस्तों ऐसा अगर उसमें कुछ रिस्पॉन्स आता है तो ये लड़का होने की निशानी होती है। अगर आपने डाला है और यूं ही की यूं ही वो पड़ा है, उसमें कोई भी रिस्पॉन्स आपको नहीं दिख रहा है, तो दोस्तों आप मान सकते हैं कि ये लड़की होने का लक्षण होता है। ये लक्षण दोस्तों आपको चौथे महीने पर करके देखना है, क्योंकि साढ़े तीन महीने पे बच्चे का पूरा विकास होता है और आपको चौथे महीने के बाद आप इसको किसी भी महीने पर करके देख सकते हैं, लेकिन चौथे महीने से पहले आपको ये नहीं देखना है, नहीं तो इसके रिजल्ट आपको बिल्कुल भी सही नहीं मिलेंगे। दोस्तों, दूसरा जो लक्षण है आलू से, अगर आपको आलू खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है, हमारी जो बूढ़ी बुजुर्ग महिलाएं उन्होंने बताया है कि अगर आपको आलू खाना बहुत पसंद आता है, अपनी प्रेगनेंसी से पहले आपको आलू खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था और अब आपको जैसी प्रेग्नेंट हुई और आपको कई गर्भवती महिलाओं का कहना है कि हमें आलू बॉयल करके उसको फ्राई करके उसमें नमक डाल के नींबू डाल के इस तरीके से खाना पसंद आ रहा है, या फिर फ्रेंच फ्राई बनाना या टिक्की या आलू के पराठे हो गए या रायता, कुछ भी मतलब कचौड़ियाँ वगैरह आलू के ही आप खाना पसंद करती हैं, आलू की चटनी हो गई, इस तरीके से आप खाना पसंद कर रही हैं, मतलब आपको आलू बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आपकी क्रेविंग सी बढ़ गई है, तो दोस्तों ये एक beta hone ka lakshan माना जाता है। लड़की होने के टाइम पर किसी किसी गर्भवती महिलाओं को आलू खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता और किसी किसी गर्भवती महिलाओं को आलू खाना पसंद भी होता है। दोस्तों ये बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है।
आपके साथ ये लक्षण कितने सही साबित होते हैं ये आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो थोड़ा सा भी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को गोवर्धन की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी गोवर्धन महाराज।